नमस्कार दोस्तों, हम आपके लिए लेके आए हैं पॉलिटी के एमसीक्यू पार्ट नंबर टू। दोस्तों, जो हमने लूसेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की एक बुक सीरीज शुरू की है, उसका पार्ट टू लेके आए हैं, जिसमें हम पॉलिटी के क्वेश्चन यानी कि पॉलिटिक्स के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, polity Lucent MCQ part number दो, आपको हमारा चैनल Subscribe करना है और साथ ही शेयर करना है। आज हम डिस्कस करेंगे लूसेंट बुक के एमसीक्यू। भारतीय राज्य व्यवस्था हमारा टॉपिक चला हुआ है, जिसे हम पॉलिटी कहते हैं, और यह कौन सा पार्ट है? पार्ट नंबर दो। दोस्तों, अगर आपको हमारी द्वारा दी गई जानकारी हेल्पफुल लगे, आपके काम आए, तो आपको करना है हमारा सपोर्ट और साथ में साथ में ही हमें Subscribe करना है, हमारा चैनल Subscribe करना है, ज्वाइन करना है हमें टेलीग्राम पर और साथ में फॉलो करना है हमें इंस्टाग्राम पर। दोस्तों, हम आपके लिए इसी तरह महत्वपूर्ण क्वेश्चन की और previous year question की वीडियोस लेके आते रहेंगे, जिससे आपको आपके आने वाले एग्ज़ाम में बहुत ही हेल्प मिलेगी। तो आपको शेयर करना है और साथ ही करना है Subscribe. चलिए हम शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो, जिसमें आज हम संविधान सभा यानी कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो जितने भी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए हैं, चाहे वो यूपीएससी में हो, एसएससी द्वारा हो, एचपीएसएससी द्वारा हो, रेलवेज़ द्वारा हो, या अन्य किसी भी भारत के एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे गए हों। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा प्रश्न नंबर एक। 1922 में निम्नलिखित के किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीय इच्छा अनुसार होगा? मतलब कि बोले कि 1922 में किसके द्वारा यह कहा गया कि भारतीय संविधान जो बनेगा वो भारतीयों की इच्छा अनुसार बनेगा, यानी कि भारतीयों द्वारा ही बनाया जाएगा, ना कि अंग्रेजों द्वारा। तो इसका आंसर है महात्मा गांधी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, 1924 में किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार से यह मांग की गई कि भारतीय संविधान निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए? तो यह M N Roy, M N Roy, ठीक है। तो उन, उन्होंने यह मांग ब्रिटिश सरकार से की कि भारत, भारत, भारत में संविधान सभा का गठन किया जाए। तो क्वेश्चन अब ऐसे पूछा जाता है कि भारतीय संविधान सभा के सलाहकार कौन थे? तो किसने यह सलाह दी? तो यह दी थी एम एन रॉय जी द्वारा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? प्रतिपादन यानी कि बात को रखा औपचारिक रूप की, रूप से, यानी कि फॉर्मल वे में, ऑफिशियल वे में, मतलब कि क्या क्या हुआ, जो आईएनसी जो कांग्रेस के अधिवेशन होते थे, उनमें यह फैसला किया गया कि अब संविधान सभा का विचार जो है वो ब्रिटिश सरकार के सामने रखा जाना चाहिए। तो यही प्रश्न पूछा गया है कि किसके द्वारा किया गया यह प्रतिपादन? तो यह किया गया था महात्मा गांधी जी द्वारा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, संविधान सभा को किसने मूर्त का रूप प्रदान किया? मूर्त, यानी कि जब कोई आर्टिस्ट है अपनी कला दिखाता है और एक मूर्ति को, मूर्ति बनाता है, उसी प्रकार संविधान सभा को एक हिस्से में जोड़कर या उसकी एक मूर्ति बनाने का काम किसने किया? तो यह किया पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। जब पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की रिपोर्ट आई थी तो उसमें यह बताया गया था कि संविधान किस प्रकार का होना चाहिए, उसमें कौन-कौन से मामले आने चाहिए, किस-किस तरह की बात संविधान में की जानी चाहिए। तो यह पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा किया गया था। हमारा अगला प्रश्न है, कांग्रेस ने किस बरस किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया था? दोस्तों क्वेश्चन की लैंग्वेज समझिए। बोल रहा है कि किसी प्रकार के हस्त, बाह्य हस्तक्षेप, यानी कि बिना किसी के प्रेशर के, यानी कि जो भारतीय जनता थी, मान लो कि आम जनता है, वो नेताओं पर यह प्रेशर नहीं डाल रही है कि हमें संविधान सभा चाहिए, हमें संविधान सभा चाहिए, ठीक है। उसके बिना ही जो नेता, नेता, नेता थे वह अपने, अपने आप यानी खुद से संविधान के निर्माण की मांग को के प्रस्ताव को लेकर आए। तो यह 1928 में, ठीक है। अगला प्रश्न है, 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की? वयस्क मताधिकार यानी कि मताधिकार यानी कि वोट करने का अधिकार, तो वोट करने के आधार पर संविधान सभा के निर्माण की संविधान सभा के गठन की मांग की, तो यह की थी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, वर्ष 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा? निर्वाचित यानी कि चुनी हुई संविधान, जैसे हम वोट डालते हैं और एक प्रतिनिधि को चुनते हैं, वह निर्वाचित प्रोसेस यानी कि निर्वाचन प्रक्रिया होती है, उसी प्रक्रिया द्वारा संविधान सभा का गठन होगा, ठीक है। तो यह माउंटबेटन योजना के आधार पर, यानी उन्नीस में माउंटबेटन योजना आई थी, तो उन्होंने कहा था कि निर्वाचन संविधान सभा का गठन होगा जब ये जो दूसरा विश्व युद्ध है वो खत्म हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह में किसने, किसके द्वारा प्रस्तुत की? तो यानी कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस द्वारा ही यह मांग सबसे पहले प्रस्तुत की गई थी। तो जो व्यक्तित्व है जिनके द्वारा यह मांग प्रस्तुत की गई थी वो है बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? यानी कि किस आधार पर संविधान सभा का गठन होगा? मान लो कि हम संविधान सभा या कोई भी सभा का गठन कर रहे हैं तो उसका आधार क्या होगा? उस, उस संविधान सभा में क्या ऐसा लिखा जाए या क्या क्या प्रावधान होने चाहिए? तो यह था भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था उन्नीस सौ सैंतालीस का, उसके आधार पर संविधान सभा का गठन किया जाना था। हमारा अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? किसके अनुसार गठित की गई? माउंटबेटन योजना। हमने पहले भी यह प्रश्न डिस्कस किया कि माउंटबेटन योजना के आधार पर ही भारत में एक संविधान सभा का गठन होगा। तो यही बात यहाँ पर पूछ ली गई है, लेकिन क्वेश्चन की लैंग्वेज जो है वो अलग है, ठीक है, लेकिन जो मतलब है वो एक ही है। हमारा अगला प्रश्न है, सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान के गठन की मांग कहाँ पर हुए अधिवेशन में रखी गई? तो 1936 में कहाँ पर अधिवेशन हुआ था जहाँ पर कि संविधान सभा के गठन की मांग रखी गई? तो यह था फैजपुर अधिवेशन। हमारा अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा के कुल कितने सदस्य होने थे? तो यह फैक्चुअल क्वेश्चन है 505, लेकिन ऐसा क्वेश्चन अब पूछा नहीं जाता है क्योंकि ये बहुत ही डिफरेंट टाइप का या एक अजीब सा क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, प्रस्तावित मूल संविधान में कुल सदस्यों का विभाजन किस प्रकार होना निश्चित हुआ था? तो यह था कि मूल संविधान में कितने सदस्य और कहाँ-कहाँ से होने चाहिए, तो इनका विभाजन किस हुआ था देशीय रियासतों के आधार पर, मतलब कि देशीय रियासतों के 93 प्रतिनिधि जो थे वो संविधान सभा के सदस्य होंगे। तो यह एक विभाजन ही हो गया कि देशी रियासतों के 93 प्रतिनिधि होंगे। अगला प्रश्न है, संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए उन्नीस सौ बानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था, ठीक है, विभिन्न प्रांतों से यानी कि स्थानों से, प्रांत उस समय प्रांत हुआ करते थे, जैसे अब तो स्टेट है या राज्य है, लेकिन उसमें प्रांत हुआ करते थे। तो इन प्रांतों से दो सौ बावन सदस्यों का निर्वाचन होता था, लेकिन कितने प्रतिनिधि जो हैं वो निर्वाचित होकर आए, वो आए थे एक सौ पचानवे। और ये एक सौ पचानवे कौन थे? कांग्रेस के प्रतिनिधि थे, ठीक है, किसके थे? कांग्रेस के, यानी कि दो सौ बावन में से एक सौ पचानवे जो थे वो कांग्रेस के थे, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई थी? इनकी जब पुनर्गठन किया गया, ठीक है, संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई उसमें, तो वो थी ट्रिपल थ्री यानी कि तीन सौ तैंतीस। हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सोलह, ठीक है, संविधान सभा के देसी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो जो देसी रियासतें थी उनके कितने प्रतिनिधि थे? पुनर्गठित सभा, यानी कि एक बार सभा बनाई गई, फिर उनमें उसको लगा कि नहीं इसमें कुछ गड़बड़ है, फिर से सभा पुनर्गठन, यानी कि फिर से सभा का गठन किया गया, तो उसमें थे सौ सदस्य, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पुनर्गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो यह थे दो सौ उनतीस विभिन्न प्रांतों के लिए, ठीक है, विभिन्न प्रांत यानी कि प्रांत जो उस समय होते थे, ठीक है, तो उसमें थे प्रतिनिधि दो सौ उनतीस। दोस्तों अभी हम यहीं तक करते हैं और अगले प्रश्न में आपको एक और पार्ट में लेके आता रहूँगा, नहीं तो वीडियो जो है वो काफ़ी लंबी हो जाएगी। दोस्तों आपको हमारा सपोर्ट करना है, हमारा चैनल Subscribe करना है और जितना हो सके शेयर करना है। हम इसी प्रकार आपके लिए वीडियोस आते रहे, आते लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।